हेलो फ्रेंड, तो कैसे हैं आप सभी? मेरे ख्याल से मेरे सभी साथी ठीक होंगे, क्योंकि बहुत दिन के बाद आपका क्लास हो रहे हैं। आपका क्लास बीच में बाधित हो गए थे, इसके लिए सॉरी बोलना चाहेंगे, क्योंकि अभी जो कि बिहार स्टेनो एएसआई का एग्जाम्स होने वाला था जो पोस्टपोन्ड हो गया है, तो इसीलिए आपका क्लास बाधित हो गए थे और थोड़ा सा वॉइस में भी प्रॉब्लम आ रहा था, जिसके कारण आपको क्लास प्रॉपर नहीं दे पा रहे थे। अब आपको प्रॉपर क्लास मिलेगा, चिंता नहीं करना है। जो आपका टाइम था सात बजे शाम में आपको लाइव क्लास दिया जाता था, तो वो आपको शाम में सात बजे मिलते रहेगा। तो शाम में सात बजे जुड़कर अपने एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर सकते हैं आप सभी। और आज के इस वीडियो में हम सभी फिफ्टी क्वेश्चन को कवर करेंगे Science का, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके एग्जाम्स में 55 क्वेश्चन सिर्फ Science से ही पूछ जाएंगे। तो Science पढ़ना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप सिर्फ बिहार forester एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या बिहार होमगार्ड के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या बिहार ड्राइवर एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो वो भी इस वीडियो को जरूर देख लेंगे, आपके एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी जरूर देख लीजिएगा इसे। तो चलिए देखिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। हम सभी फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं, लाल मिट्टी का रंग लाल होता है क्योंकि इसमें पाए जाते हैं। हर क्वेश्चन के लिए आपको फाइव सेकंड का टाइम दे देंगे, जिसके अंतर्गत आप अपना आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में लगा सकते हैं। समझ रहे होंगे बात को, तो चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी। तो ये क्या पाए जाते हैं? लोहा। लोहा पाए जाने के कारण मिट्टी का रंग लाल होता है। सी अपना बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन नंबर टू। चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी, चिंता नहीं करना आप सभी को, क्वेश्चन सभी प्रकार का देखने के लिए मिलेंगे इसमें। निम्नलिखित में से किस विटामिन को टेकोफेरॉल के नाम से जाना जाता है? चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी क्वेश्चन नंबर दो के लिए। तो विटामिन ई को टेकोफेरॉल के नाम से जानते हैं, जबकि विटामिन सी को एस्कोब्रिक के नाम से जानते हैं, विटामिन बी को थायमिन के नाम से जानते हैं और विटामिन के को फिलोक्विनोन के नाम से जानते हैं। तो ये तीनों चार फैक्ट को याद रख लीजिएगा जो आपके एग्जाम से पूछे जाते हैं। अब आपको वॉइस जो कि क्लियर सुनाई देते होंगे, क्योंकि पहले जो कि थोड़ा भद्दा सुनाई देता था, जिसके कारण से क्लास आपको प्रॉपर तरीके से नहीं मिल पाता था और सुनने में भी अच्छा नहीं लग रहा था। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से बेकिंग सोडा कौन है? बी बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे सभी साथियों का, सोडियम बाइकार्बोनेट बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है, ठीक है। और इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो लिख देते हैं N A H C O three इसका रासायनिक नाम होता है। तो देखिए नोट कर लीजिएगा आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हीलियम की खोज किसने की? चलिए आंसर करेंगे सभी साथी, हीलियम की खोज किसने की थी? लोकेयर ने। बी बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे, लोकेयर कर लीजिएगा। और आप सभी को बताते हैं, आप सभी बिहार फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं और एग्जाम्स को एक बार में निकालना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए 700 प्लस एमसीक्यू तैयार किया गया था, जो कि स्पेशल Science का था। अगर अभी तक इसे डाउनलोड करके नहीं रिवाइज किए तो जरूर कीजिए आप सभी। और इसके अलावा जो कि हिस्ट्री का भी पीडीएफ आ चुके हैं, जिसमें कि 500 क्वेश्चन है इतिहास का, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम्स में आपको काफी हेल्प करेंगे। और इसके अलावा जल्द ही ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स का भी आ जाएंगे, तो आप सभी उसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये जितना बताएं सारा लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए, तो वहां से आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं। ये पेड पीडीएफ है जो कि डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो अभी क्लास कर रहे हैं इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, वहां उपलब्ध करवा देंगे, तो वहां से आप सभी डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है।
और जो क्लास आपका शाम में सात बजे होता था इसका भी पीडीएफ आपको क्लास बाय क्लास दिया जाता था टेलीग्राम पे, तो वहां से आप सभी सारा पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी बता दीजिएगा कि पीडीएफ के साथ आंसर चाहिए या बिना आंसर चाहिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं कि सर पीडीएफ के साथ आंसर दीजिए, और कोई बच्चे कमेंट करते हैं कि सर पीडीएफ के साथ आंसर नहीं दीजिएगा, तो यहाँ कंफ्यूजन हो जाता है। तो आप सभी बता दीजिएगा, वही कर देंगे आपके लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, निम्नलिखित में से सेरेड लेड है, तो सी बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे, पीबी थ्री ओ फोर है, P B three O four, C बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे सभी साथियों का। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, चलिए आंसर करेंगे आप सभी। क्वेश्चन देखिए पढ़िए क्या बोल रहे क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन जीवन को नष्ट कर देता है लेकिन भवनों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है? तो शायद इससे पहले हो सकता है आप सभी को बताए होंगे, अगर तैयारी किए होंगे तो आप सभी इसका आंसर जरूर करेंगे। तो ये न्यूट्रॉन बम, न्यूट्रॉन बम का क्या करता है, जीवन को नष्ट करता है पर भवन को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है, मतलब कि धीरे धीरे खोखला कर देता है और जीवन नष्ट हो जाता है पर भवन को कोई नुकसान नहीं पहुंचता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन करते क्वेश्चन नंबर सेवन, एक प्रोटॉन को दूसरे प्रोटॉन के पास लाने पर विद्युत स्थिति क्या होती है? तो ए बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे सभी साथियों का, ओ परिवर्तित रहती है, ठीक है। ए आप सभी कर लीजिएगा, ओ परिवर्तित रहती है, भुलाइएगा नहीं, बात समझ रहे होंगे क्या बोल रहे हैं आप सभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सीवी रमन को किस विशिष्ट अध्ययन के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? तो जितने भी फ्रेंड मेरे साथ जुड़े हैं आप सभी वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे, आपका एक लाइक मोटिवेशन करवाता तो लाइक जरूर करके जाएंगे आप सभी, और इसे शेयर जरूर कर देंगे अपने फ्रेंडों में ताकि वो भी इस वीडियो का फायदा उठा पाए, उसे भी कुछ हेल्प हो जाए। ऐसा नहीं कि सिर्फ अपना देख लिए अपने दोस्त को छोड़ दिए, तो ऐसा नहीं करना आप सभी को, दूसरे से दुश्मनी लेना सही नहीं होता है। तो समझ रहे होंगे आप सभी बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सीवी रमन को किस विशिष्ट अध्ययन के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो यह किस लिए दिया गया था? प्रकाश का परिकिरणन के लिए दिया गया था। सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएंगे सभी साथियों का। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन आपके स्क्रीन पे, विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो बताए थे विटामिन बी वन की कमी से जो होता है बेरी बेरी रोग होता है, और इसका रासायनिक नाम क्या होता है? थायमिन इसका रासायनिक नाम होता है। रिकेट्स रोग जो होता है यह विटामिन डी की कमी से होता है, और स्कोब्रिक ये विटामिन सी की कमी से होता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कवक और शैवाल की परस्पर संबंध से एक नया पादप वर्ग बनता है जिसे हम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन के लिए राइट आंसर करेंगे आप सभी। तो इसे हम सभी क्या कहते हैं? जी बिल्कुल राइट आंसर ऑप्शन में सी हो जाएंगे, लाइकेन कहते हैं, ठीक है। नोट कर लीजिएगा आप सभी, लाइकेन कहते हैं। पढ़ने का तरीका सही हो जाना चाहिए, उसके बाद रिजल्ट तो बनना ही बनना है किसी भी हालत में। अगर समझाने वाला आप सभी को सही तरीके से मिल जाता है तो रिजल्ट निश्चित बनेगा आपका, क्योंकि कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो रिजल्ट बनना ही बनना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी?
डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, हेनरी बेकुरल ने रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी। डी सभी साथियों का राइट आंसर हो जाएंगे यहाँ पे। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किसने किया था? चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के लिए राइट आंसर करेंगे आप सभी, एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किसने किया था? तो ये किसने किया था? जोसेफ लिस्टर ने किया था। सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे अपना। और इससे पहले एक ही वीडियो में मास्टर वीडियो था जिसमें कि 500 gk gs आपको कवर करवाया गया था। अगर अभी तक इस वीडियो को नहीं देखे आप सभी तो देख लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए। अगर इस वीडियो को आप सभी कंप्लीट देख लेते हैं तो एक भी प्रश्न आपके एग्जाम्स में छूटने का चांस नहीं रहेगा। और जो क्लास करवा रहे हैं यहाँ से भी आपको हेल्प मिल ही जाएंगी। तो मेरे साथ आप सभी बने रहिए तैयारी करने के लिए, और चैनल से नहीं जुड़े हैं आप सभी तो जरूर जुड़ जाइए सभी साथी, तभी आप प्रॉपर तरीके से तैयारी कर पाइएगा अपने एग्जाम्स का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 1848 में गठित परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष थे होमी जहांगीर भाभा, कर लीजिएगा, से बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सापेक्षता का सिद्धांत दिया था, तो यह किसने दिया था? जी बिल्कुल समझ पा रहे होंगे, सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? ए राइट आंसर हो जाएंगे, आइंस्टीन ने दिया था। ठीक है, आइंस्टीन ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो कहां स्थित है? तो यह स्थित है बेंगलुरु में। ए बिल्कुल राइट आंसर है, याद रखिएगा आप सभी, बेंगलुरु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? चलिए आंसर करेंगे आप सभी, किसने की थी? रदरफोर्ड ने। ए बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे सभी साथियों का, याद रखिएगा आप सभी, परमाणु के नाभिक की खोज रदरफोर्ड के द्वारा की गई थी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केस्कोग्राफ नाम यंत्र की खोज किसने की थी? तो इसकी खोज किसने की थी? जगदीश चंद्र बोस ने की थी। ये बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे सभी साथियों का, A will be correct answer, Jagdish Chandra Bose ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चेचक टीके की खोज किसने की थी? शायद पता भी होंगे आप सभी को, चेचक टीके की खोज किसने की थी। अभी के समय में तैयारी करना, आपको रेगुलर पढ़ना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि कंपटीशन इतना हाई है कि बिना तैयारी किए एक दिन भी मिस करते हैं आप सभी तो कई कदम पीछे जाएंगे आप सभी। तो ऐसा नहीं कीजिए, मिस नहीं कीजिए आप सभी, क्लास रेगुलर कीजिएगा आप सभी। इसमें मेरा गलती था जो कि आपका क्लास बंद कर दिए थे, इसके लिए आप सभी से सॉरी, माफी मांगना चाहेंगे। क्लास आपको रेगुलर मिलेंगे, आप चिंता नहीं करना आप सभी को।
अगर आप सभी का जिम्मेदारी लिए हुए हैं तो जिम्मेदारी पूरा करके देंगे आपको, इसके लिए चिंता नहीं करना है। पीडीएफ क्लास बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा आपको। बस आपको एक काम करना है, जब आपको क्लास देते हैं इसे शेयर कीजिए और इसे लाइक जरूर कीजिएगा आप सभी, तभी रेगुलर क्लास बना रहेगा आपके लिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएंगे एडवर्ड जेनर ने। चेचक टीके की खोज किसने की थी? एडवर्ड जेनर ने, बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएंगे अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसने बताया कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है? तो यह बताया गया था आर्यभट्ट के द्वारा। ए राइट आंसर हो जाएंगे। आर्यभट्ट ने बताया था कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है, ठीक है ना। तो पृथ्वी अपने अक्ष पर भी घूमती है, जिसके कारण से दिन रात होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? चलिए आंसर करेंगे ट्वेंटी के लिए आप सभी। जेम्स चैडविक ने की थी न्यूट्रॉन की खोज। ये बिल्कुल अपना राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादक कौन थे? तो इसका प्रतिपादन जो किया था वह जॉन डाल्टन ने किया था। किसने? जॉन डाल्टन। भी बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे सभी फ्रेंडों का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज किनकी रचना है? तो यह रचना है चार्ल्स डार्विन का, ठीक है, चार्ल्स डार्विन का है। नोट कीजिएगा आप सभी, समझ रहे होंगे किसकी रचना है, चार्ल्स डार्विन का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? शायद पता भी होंगे आप सभी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है। चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी। जी बिल्कुल, कब मनाया जाता है ये? 28 फरवरी को हर एक वर्ष मनाया जाता है, ठीक है ना। सिर्फ बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोजन को तत्व के रूप में खोज किसने की? तो इसकी खोज किसने की थी? हेनरी कैवेंडिश ने की थी, ठीक है ना। सी बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे, हेनरी कैवेंडिश ने की थी। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रक्त परिवहन की खोज किसने की थी? बिल्कुल राइट आंसर करेंगे आप सभी, रक्त परिवहन की खोज किसने की थी? तो इसका ए राइट आंसर रहेंगे विलियम हार्वे ने। ए सभी साथियों का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे यहाँ पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक्सरे की खोज किसने की थी? चलिए आंसर करेंगे आप सभी। तो बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, डब्ल्यू सी रॉन्टजन ने एक्सरे की खोज की थी, ठीक है ना। बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे सभी साथियों का। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर 27 की ओर आगे बढ़ते हैं और 27 नंबर क्वेश्चन देखिए, गति के जड़त्व नियम को किसने प्रतिपादित किया था? शायद आप इसको पता भी होंगे कि गति के जड़त्व के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? गैलीलियो ने। भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे अपना गैलीलियो, कई बार आपसे को बता भी दिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गति के नियम को किसने प्रतिपादित किया था? तो यह किसने किया था? न्यूटन ने किया था। जबकि गति के जड़त्व के नियम को प्रतिपादित किसने किया? गैलीलियो ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अनुवांशिकी कोड की खोज किसने की थी?
तो इसकी खोज की थी हरिगोविंद खुराना ने। डी बिल्कुल राइट आंसर है सभी साथियों का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टेलीस्कोप का निर्माण किसने किया था? चलिए आंसर करेंगे, टेलीस्कोप का निर्माण किसने किया था? गैलीलियो के द्वारा किया गया था टेलीस्कोप का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लाइसोसोम की खोज किसने की थी? चलिए आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन के लिए आप सभी। तो इसकी खोज किसने की थी? सी डी डुबे ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्राकृतिक चयन सिद्धांत किसने दिया था? तो यह दिया था डार्विन ने। ए बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे, डार्विन ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लाइकेन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो यह की थी तुला सेन ने। तुला सेन ने लाइकेन की खोज की थी। डी बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे सभी साथियों का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? तो यह लगाया था ल्यूवेन हॉक ने, ठीक है ना। बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, समझ रहे होंगे, ल्यूवेन हॉक ने सर्वप्रथम जीवाणु का पता लगाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? ए राइट आंसर रहेंगे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? जी बिल्कुल किसने किया था? रॉबर्ट हुक ने किया था। ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, रॉबर्ट हुक ने कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंसुलिन की खोज किसने की थी? चलिए आंसर करेंगे आप सभी। तो इसकी खोज बेंटिंग एवं बेस्ट ने की थी, ठीक है ना। बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे सभी फ्रेंडों का। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गामा किरणें, गामा किरण की खोज किसने की? डी राइट आंसर रहेंगे बेकुरल ने, ठीक है ना। बेकुरल बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे यहाँ सभी साथियों का, डी बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? बिल्कुल किसने की थी? लुई पास्चर ने, ठीक है ना। बी बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे, समझ रहे होंगे बात को, लुई पास्चर ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number question number forty screen पे प्राकृतिक वरण जिसे हम नेचुरल सिलेक्शन कहते हैं और इसका नियम जो कि किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो यह किया गया था चार्ल्स डार्विन के द्वारा, ठीक है ना। से बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे चार्ल्स डार्विन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन कहलाता है, तो इसे कहते हैं पैथोलॉजी कहते हैं। ए बिल भी करेक्ट आंसर रहेंगे सभी साथियों का, पैथोलॉजी कहते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? ऑप्शन आपको नीचे देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ऑक्सीजन की खोज की थी सीले और प्रीस्टेल ने की थी, ठीक है ना। डी बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे, सीले और प्रीस्टेल ने की थी। क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, समझ में आ रहे हैं आप सभी को? सीले और प्रीस्टेल ने ऑक्सीजन की खोज की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक कौन है? बी बिल्कुल राइट आंसर है न्यूटन। न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण नियम को प्रतिपादित किया था, ठीक है ना। बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे सभी साथियों का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहां स्थित है? तो यह कहां पे है? तिरुवनंतपुरम में है और यह केरल की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 55, कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो इसका अध्ययन जो कहलाता है माइकोलॉजी। ए राइट आंसर रहेंगे माइकोलॉजी, कवक का अध्ययन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46, सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? डी बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे न्यूमिस्मेटिक कहलाता है। न्यूमिस्मेटिक सिक्कों का अध्ययन कहलाता है। नोट कीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47, सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहां स्थित है? तो यह स्थित है हैदराबाद में, ठीक है ना। यह तेलंगाना की राजधानी है, हैदराबाद में यह अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, centre for DNA fingerprint and diagnosis अवस्थित है कहां पे? डी बिल्कुल राइट आंसर देंगे हैदराबाद में यह भी अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है लीनियस को। लीनियस को आधुनिक वर्गीकरण का पिता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 50 स्क्रीन पे कोशिका का अध्ययन कहलाता है। से बिल्कुल राइट आंसर है साइटोलॉजी, कोशिका अध्ययन कहलाता है, ठीक है ना। कोशिका अध्ययन साइटोलॉजी कहलाता है। सी बिल्कुल राइट आंसर है। चले देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आप सभी के लिए, जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है, चाहे जैसे भी बताना है आपको। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे हैं, चार ऑप्शन में आप अपना आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में लगा सकते हैं अगर क्वेश्चन का आंसर पता हो तो। तो चलिए इस प्रकार से 50 क्वेश्चन कंप्लीट हुए आज के इस सेट में। आज का ये क्वेश्चन कैसा लगा आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज का ये सेट अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कर दीजिएगा आप सभी। तो जो भी साथी प्रॉपर तरीके से एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं वे सभी तुरंत चैनल से जुड़े। नीचे का सब्सक्राइब बटन दिया है उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक घंटे आएगा उसे प्रेस कर लीजिएगा आप सभी। और आप सभी जल्दी से 700 एमसीक्यू वाला पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए जो साइंस का स्पेशल है। इसमें बायो केमिस्ट्री फिजिक्स का क्वेश्चन दिया हुआ है, तो आप सभी इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, तो इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। और जो बिहार forester एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं वो भी इसे डाउनलोड कर लीजिएगा, आपके भी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप सभी को हिस्ट्री इतिहास का 500 वाला पीडीएफ डाउनलोड करना है तो इसे भी डाउनलोड कर लीजिएगा आप सभी। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं सारा पीडीएफ का। इसका पीडीएफ टेलीग्राम से आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं, आंसर के साथ में पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे आपको। और 7 बजे शाम में आप सभी जरूर जुड़िए अब, क्योंकि आज से रेगुलर क्लास आपका शाम में 7 बजे होते रहेंगे।
जो कि लाइव क्लास चलेंगे। तो शाम में सात बजे सभी साथी जरूर जुड़े। तो चलिए मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा आप सभी।